इवे भी सामनी आया अब मामला दर्च कर लिया गया है आगे बढ़ते हैं सीम विश्टरूदेव साई अपने घ्रेन अगर जश्पूर पहुंचे कुनकुरी विधाल सभा के दुल्दुला में सीम का हेलिकॉप्टर उतरा सीम साई मद्दाता अभिनंदन समारों में शामल हु हुए सीम ने मंचु से मद्दाताओं का अभिनंदन किया और उसी की तस्वीरें आप देख रहे हैं इसलो होँ आप देख रहे हैं हई आप कुनकुरी विधान सभा के पांचों मंडल के हमर्ट समस्थोल्ल कार टा भाई बहनिमां हमर्डल के पदादीकारी मन जिला के पदादीकारी मन हमर्मेला मोर्चा इवा मोर्चा और भी मोर्चा परकोष के समस्त कार करता भाई बहनी मला बहुत बहुत मैं बधाई देता हैं धन्यवा देता हैं आपन के परिश्रम के कारण कुनकुरी में आपन भारी मत से जिता है पहले जो बिधायक रहीस और संसदे सची भी रहीस पिछले सरकार म अईसा लगात रिस्किये तो कभी हमार ही नहीं नकसल वात पर एक बार फिर से राजनेतिक बयान बाजी शुरू हो चुकी है प्रदेश कॉंक्रस अध्यक दीपक बैज ने नकसल ओपरेशन पर सवाल उठाए उन्होंने आरोप लगाया कि बीजेपी फेक एनकाउंटर कर वावाही लूट रही है इस पर बस्तर से बीजेपी सैसत महेश करशिप ने फलटबार किया और उन्होंने आरोप लगाया कि पात सालों में कॉंक्रस ने नकसल ओपरेशन को बढ़ावा दिया आप नारायनपूर की घटना को देखें कि वहां से भी ग्रामिड आये थे जब फांच लोगों के एंकाउंटर हुआ है गाम वाले वहां भी फर्जे एंकाउंटर का आरोप लगाए है क्या सरकार पिछले 15 साल की तरह काम करना चाह रही है निर्दो साधिवासियों को फर्जे के एंकाउंटर कर वो नकसली थाबित करने का प्रयास कर रही है कि कांग्रेस के लोगों को तो अभी जितने लोग फुलिस के गोली से मारे नहीं गए उससे ज़्यादा नक्सली के आथ से मारे गए हैं तो ये लोगों को बताना चाहिए वास्तों में नक्सली कोन है मुंगेली के लोर्मी में केंडरी राज्य मंत्री तोखन साहू मद्दाता सम्मान समारों में शामिल हुए तोखन साहू ने जनता का धनेवाद किया और इस टैप्टिसीम अरोर साफ के अलावा बड़ी संख्या में बीज़पी कारेकरता और पदाधी कारी शामिल हुए इससे बहले केंडरी मंत्री ने सियान सदन का शिभारम किया सियान सदन वरष्ट नाकरेकों के लिए बनाया गया है इस कारेकरम में बड़ी संख्या में बुज़ुर्ग शामिल हुए बहुत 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 अभी मंत्रा रखता है राज़दाने राइपुर में क्राइम के केस कम हुए है वही नश्रे के कारूबार और इससे जुड़े मामलों में 19 फीसदी का इजाफा देखा गया पुलिस का कहना है कि अफराद में आठ फीसदी की गरावट वही नश्रे के खिलाफ लगातार एक्शन हो रहे हैं इस वज़़े से केस बड़े दिखाई दे रहे है कि खिलाफ अभियान निजात लगातार जारी है आप देखे होंगे कि अफराद हम लगातार कायम कर रहे हैं जिससे अफराद जो काईमी है उसमें संख्या बड़ी है किन्तु पैरलल ही देखेंगे कि चाकुबाजी में और मडर में अन्य जो अफराद है आई पीसी के अपर कि खिलाफ और किसी भी रूप में इन अपरादियों को बखसा नी जाएगा कोंड़ा गांस से खबर है दोस्ती के नाम पर युफ्ती से दुश्कर्म किया गया नाम बदल कर सोशल मीडिया पर दोस्ती हुई युफ्ती से मिलने पर दोस्ता आया मिलने के लिए घर पर बलरामपुर में लाखों के दोखा दरी कर अफसर फरार हो गया 35 लाख रुपए का गबन करके फील्ड ऑफिसर फरार है लोगों के नाम से लोन लेकर फरार हो गया है 114 उब्भुगताओं के नाम से लोन लिया था एको फाइनेंस लिमिटेंट कमपणी में काम करता था वाड़ अफ नगर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया गाओं में जाकर महिलाओं को छोटे-छोटे समू मना कर लोन दिलवाने का काम करता था लोन दिलवा कर पचास जार का लोन दिलवाया पांच जार देकर बांकी पैसा खुद रखकर बोलता था किस्त को मैं पटा लूँगा दो हजार बाइस सो नुक्त था तीस माई को तीस माई चोबीस को रिजाइन दिया रिजाइन दिने बाद पता चला करीब साड़ सत्तर समूहों का किस्त बांकी है और करीब 35 लाग रुपाय का गवन लेकर फरार हो गया है इसके लिए फायर किया गया है आरुपी के पता तला जारी है राइपूर में भवन नर्मान के दोरान यूवक की मौत हो गई बता दें इंदरप्रस्त कॉलोनी में यूवक की मौत हो यह मकान के लिए बनाए गड़े में गिरने से